आजकल के बच्चों को सारे दिन कुछ ना कुछ चटर पटर कुछ अलग खाने को चाहिए। रोटी सब्जी खाने के नाम से तो वो एकदम मना कर देते हैं, लेकिन हम उनकी मम्मी उन्हें रोटी सब्जी खिलाना चाहते हैं। तो चलिए ऐसी रेसिपी बनाते हैं जिससे बच्चे भी खुश और मम्मी भी खुश। तो गैस पर एक पैन रख दें और पैन में एक चम्मच घी या तेल डालें। उसके बाद आधा चम्मच जीरा और एक चौथाई चम्मच राई डालकर मीडियम फ्लेम पर इसे भून लीजिए। अब मेरे पास यहाँ कुछ सब्जियाँ हैं जैसे प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च और हरी मिर्च। तो मैंने ना इसमें थोड़ा सा प्याज डाल दिया है और प्याज को ना थोड़ा सा भून लेना है। और प्याज को भूनने के बाद ये इसमें जाएगा आलू। तो एक उबला हुआ आलू हाथों से मैश करके डाला है। मेरे पास थोड़े से राजमा रखे हुए थे उबले हुए, वो मैंने डाल दिए। इसमें थोड़ा लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला, काली मिर्च का पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल दें। ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें राजमा ही डालें, अगर आपके पास छोले हैं उबले हुए वो डाल सकते हैं, स्प्राउट्स हैं वो आप डाल सकते हैं, या आप पनीर भी डाल सकते हैं। अब आप ना इन चीज़ों को अच्छे से मैश कर दीजिए। तो यहाँ पर राजमा और आलू को मैंने अच्छे से मैशर की हेल्प से मैश कर दिया है। और अब आपको करना क्या है, इस मसाले को ना बहुत अच्छे से लगभग दो मिनट के लिए आपको भूनना है। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम के बीच रखेंगे। और अब आप इसे लगभग दो मिनट के लिए अच्छे से भून लीजिए। इसके बाद ना हमने जो टमाटर, शिमला मिर्च, हरी मिर्च काट के रखा है वो इसमें डालेंगे। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे, ऑरिगेनो डालेंगे, अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर देंगे। और बस अब आपको ना इसे बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाना है। जो शिमला मिर्च, टमाटर वगैरह है ना उसका क्रंच बरकरार रखना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा करें। अब यहाँ मैंने चपाती बनाने के लिए गेहूं का आटा लगा के रखा हुआ था, तो उसी में से एक लोई बना ली है। इसके ऊपर सूखा आटा डालेंगे और इसे बेलेंगे। तो यहाँ पर ये जो चपाती है ना वो थोड़ी बड़ी बनानी है आपको, और इसे ना बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखेंगे और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं। मीडियम थिकनेस की चपाती बेल कर ऐसे तैयार कर लेनी है। अब गैस पर एक तवा रखें और इस गरम तवे पर आप ये चपाती डाल दें। गैस का फ्लेम मीडियम रखिए। जब ये एक तरफ से थोड़ी सिक जाए तो इसे पलट दीजिए और अब इसके ऊपर आप थोड़ा सा घी, बटर या ऑयल लगा लीजिए। और अब इसे पलट कर दूसरी तरफ भी ऑयल, बटर या घी लगाएं। बच्चों को ना डेली टिफ़िन में कुछ ना कुछ नया चाहिए, तो ये रेसिपी आप बनाकर बच्चों के टिफ़िन में भी उन्हें दे सकते हैं। तो एक तरफ से तो मैं इस पराठे को ना पूरी तरह सेक लूँगी और एक तरफ से इसे हल्का सेकेंगे। तो इस तरह थोड़ा दबा दबा कर इसे सेक लीजिए। ये देखिए एक तरफ से अच्छे से सेक लिया है, इसे निकाल लेते हैं। तो जिस तरफ से ये अच्छे से सेक चुका है ना, वहाँ पर मैं लगा रही हूँ इसके ऊपर टमाटो सॉस और अच्छे से इसे स्प्रेड कर देंगे। आप चाहें तो पिज़्ज़ा सॉस या शेजवान सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें ना बीच में सेंटर में हाफ कट लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से आपको ये कट लगाना है। अब जो आलू और राजमा का मसाला हमने बनाकर तैयार किया है वो हम इसके ऊपर लगाएंगे। तो पूरी चपाती के ऊपर अच्छे से ये मसाला आपको स्प्रेड कर देना है।
इस रेसिपी को जब आप बनाएंगे ना तो आपके बच्चे इसे उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, अब आपने जिधर कट लगाया ना उधर से इसे ऐसे फोल्ड करना है, हाथों से दबाना है। फिर एक और फोल्ड इस तरीके से करेंगे। और अब ये जो लास्ट फोल्ड है ना, इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ चीज़। आप चाहें तो इसमें पनीर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, अगर चीज़ लगाना नहीं चाहते हैं तो। मैंने चीज़ लगा दिया है क्योंकि बच्चों को चीज़ बहुत पसंद होता है। अब इस तरीके से इसे फोल्ड कर देंगे और बस। अब आपको क्या करना है, अब चलना है गैस की तरफ। तो गैस पर एक तवा रखकर इसके ऊपर हल्का सा घी, बटर या ऑयल लगा देंगे और इस पर ना हम इसे सेकेंगे। तो गैस का फ्लेम लो टू मीडियम के बीच रखेंगे, एक तरफ से सिकने देंगे और उसके बाद ना इसके ऊपर भी इस तरह थोड़ा घी, बटर या ऑयल लगाकर फिर इसे पलट कर सेक लेंगे। तो सभी तरफ से इसी तरह से अच्छे से सेक लेना है। एक बहुत ही मज़ेदार सी टेस्टी रेसिपी आसानी से इस तरह बन जाती है। मैं तो जब भी ये रेसिपी अपने घर में बनाती हूँ ना तो मेरे घर तो बच्चे बड़े सबको ये बहुत पसंद आती है। तो एक बार आप भी इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। सभी तरफ से हल्का हल्का दबा दबा कर इसे मैंने सेक लिया है और ये देखिए बहुत ही मज़ेदार बना है, चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गया है, कलर अच्छा आ गया है। तो बस इसे हम निकाल लेते हैं। अब जब भी आपके बच्चे टिफ़िन में कुछ स्पेशल ले जाने के लिए कहें ना तो फटाफट से ये रेसिपी तैयार करना। और ये रेसिपी ना इतनी टेस्टी है कि आप इसे खा कर इसका स्वाद भूल नहीं पाएंगे। इसके लिए ना कोई चटनी या सॉस की भी ज़रूरत नहीं है, ऐसे ये बहुत ही यम्मी लगती है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।